नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो आज हम पाठ आठ अनमोल वचन पढ़ेंगे। अनमोल का मतलब होता है जिसका कोई मूल्य नहीं आंका जा सकता, जिसका कोई भी मूल्य नहीं आंका जा सकता उसको अनमोल कहते हैं, अनमोल वचन कहते हैं। तो मैं आपको बता रहा था, अनमोल वचन का मतलब होता है जिसका मूल्य नहीं आंका जा सकता। वचन यानी शब्द, अनमोल यानी जिसका मूल्य, जिसकी कीमत नहीं लगाई जा सकती, ऐसे वचन को हम अनमोल वचन कहते हैं। और ये जो आपका चैप्टर है, आपका ये जो पाठ है, ये कबीरदास जी द्वारा लिखा गया है। और नेक्स्ट जो आपके वो हैं वो रहीम दास जी द्वारा लिखा गया है। तो आपके जो ये पहले आपके जो ये दोहे हैं, ये हैं आपके किसके? कबीरदास जी के। तो कबीरदास जी के जो दोहे हैं या जो दोहे होते हैं, उनको सुन के हमारा जो हृदय है वो बहुत ही पवित्र होता है और हमें पॉजिटिव थिंकिंग उससे हमको मिलती है, अच्छे विचार आते हैं, मन शांत होता है और हम एक अच्छे इंसान बनने के लिए उन दोहों से हमें प्रेरणा मिलती है, शिक्षा मिलती है, जिससे कि हम इस संसार में कुछ अच्छा कार्य कर सकें। तो हम सबको कबीरदास जी के दोहों से, रहीम दास जी के दोहों से, चाणक्य जी के श्लोकों से हमें, हम सबको कुछ न कुछ शिक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि इनके दोहों में, इनके श्लोकों में जीवन जीने की कला और किस प्रकार हमें मानव जीवन व्यतीत करना चाहिए, किस प्रकार बिताना चाहिए, इनके श्लोकों में, इनके दोहों में बहुत सारी शिक्षा छिपी हुई है। इसलिए हमें इन श्लोकों को पढ़कर, इन दोहों को पढ़कर इनसे हमें शिक्षा लेना चाहिए, जिससे हमारा जीवन बहुत अच्छे से चल सके। तो ये कबीरदास जी का पहला दोहा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। आप ध्यानपूर्वक इस दोहे को पढ़ेंगे, समझेंगे, मनन करेंगे और उस पर कार्य करेंगे। जैसा कि आपका ये पहला दोहा यहाँ पे दिया हुआ है, इसको ध्यानपूर्वक देखिए और मेरे साथ बोलिए। पहले हम मिलकर इसको पढ़ेंगे, बोलेंगे, इसके बाद इसका मैं भावार्थ यानी अर्थ यानी मीनिंग मैं आपको बताऊंगा। तो पहला दोहा है, कबीरदास जी का मैं आप लोगों को पहले इसको गा के बताऊंगा, किस प्रकार इसको बोला जाता है, किस प्रकार इसको आप लोग माइक पर, स्टेज पर प्रस्तुत कर सकते हैं, तो मैं आपको बोल के बताता हूँ। तो let start. ऐसी बानी बोलिए, ऐसी बानी बोलिए, मन का आपा खोय, औरन को शीतल करे, आपहु शीतल होय। कबीरा आपहु शीतल होय। ऐसी बानी बोलिए, मन का आपा खोय, औरन को शीतल करे, आपहु शीतल होय। कबीरा आपहु शीतल होय। तो प्यारे बच्चों, इस श्लोक के लास्ट में, दोहा के लास्ट में जो कबीरा नाम का एक शब्द मैं लगाया हूँ, तो इसका मतलब होता है ये कबीरदास जी के दोहे हैं, कबीरदास जी ने ये दोहे लिखे हैं। तो इस प्रकार ये गाया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो चलिए अब इसका हम अर्थ बताते हैं, भावार्थ बताते हैं। कबीरदास जी कहते हैं, ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा को। हमें दूसरों से इस प्रकार वाणी बोलना चाहिए, इस प्रकार व्यवहार करना चाहिए कि मन का आपा खो, यानी अपना मन प्रसन्न होना चाहिए तथा सामने वाले को भी खुश होना चाहिए। हमें इस प्रकार सामने वाले से व्यवहार करना चाहिए या उससे हमें इस प्रकार से बात करना चाहिए कि वह भी खुश हो जाए और हमारे हृदय, हमारा हृदय भी प्रसन्नता से भर जाए, हम भी खुश हो जाएं। औरन को शीतल करे आपो शीतल होए। औरन को शीतल करे मतलब हमारे बोलने से सामने वाला भी खुश हो जाए और हम भी खुश हो जाएं। इसका मतलब ये होता है शीतल यानी ठंडा, शीतल यानी ठंडा। तो यहाँ पर कबीरदास जी कहते हैं हमें ऐसी वाणी बोलना चाहिए कि हमारा मन प्रसन्न होना चाहिए तथा सामने वाला भी हमारे वचनों के द्वारा प्रसन्न हो जाए, खुश हो जाए, उसका हृदय ठंडा हो जाए। इस प्रकार हमको दूसरों से बात करनी चाहिए, दूसरों से वाणी बोलना चाहिए, दूसरों से व्यवहार करना चाहिए। हमें ऐसी वाणी कभी नहीं बोलना चाहिए कि सामने वाले को दुख हो जाए, सामने वाले को टेंशन हो जाए। तो हम यही प्रयास करेंगे, हम किसी से भी बात करेंगे तो बहुत अच्छे से उससे हम पेश आएँगे, बहुत अच्छी तरह से उसका रिस्पेक्ट करेंगे और बहुत खुश होकर, प्रसन्न होकर उससे बात करेंगे तो हमारा हृदय भी प्रसन्न रहेगा और सामने वाला भी हमसे बहुत ही खुश होगा, बहुत ही प्रभावित होगा। तो ये शिक्षा हमको कबीरदास जी का ये प्रथम जो दोहा है ये देता है। अब चलिए हम नेक्स्ट दोहे पर चलते हैं। वृक्ष कबहू नहीं फलो भखई, नदी न पीवे नीर। तो प्यारे बच्चों ध्यान देना, ध्यान से सुनना किस प्रकार दोहे बोले जाते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। वृक्ष कबहू नहीं फल भखई, नदी न पीवे नीर। पीना यानी संचय करना, इकट्ठा करना। मैं पी भी बोलता हूँ, मतलब नदी जल नहीं पीती, तो ये यहाँ पर है संचय, इसका पर्यायवाची है ना। वृक्ष कबहू नहीं फल भखई, नदी न संचय नीर। परमारथ के कारणे साधुन धरा शरीर, कबीरा साधुन धरा शरीर। तो यहाँ पर अर्थ है वृक्ष कबहू नहीं फल बखे। आपने देखा होगा जिस पेड़ पर, जिस वृक्ष पर फल निकलते हैं, जिस पेड़ पर, जिस वृक्ष पर फल लगते हैं, वह पेड़ अपना फल स्वयं नहीं खाता है। यह आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि जो पेड़, जो वृक्ष फल देता है, वह जो फल है वह स्वयं नहीं खाता है, वह परमार्थ के काम में, परोपकार के काम में वह फल देता है। कौन? वह वृक्ष जो हमारे आसपास लगे रहते हैं। दूसरा देखो, नदी न संचय नीर, और जो नदियां हैं वो मीठी मीठी जल से बहती हैं, वह अपना जल स्वयं नहीं पीती और अपना जल स्वयं वह संचय यानी इकट्ठा नहीं करती। वह नदियां तो दूसरों के परोपकार के लिए, दूसरों की भलाई के लिए ही बहती रहती हैं। परमार्थ के कारणे साधुन धरा शरीर, कबीरा साधुन धरा शरीर। और जो महापुरुष होते हैं, जो अच्छे पुरुष होते हैं, वो परमार्थ करने के लिए, लोक कल्याण करने के लिए, राष्ट्र का हित करने के लिए वह अपना घर परिवार सब त्याग देते हैं और राष्ट्र हित में लगे रहते हैं और साधुओं का जीवन, साधुओं सा जीवन व्यतीत करते रहते हैं। नेक्स्ट वाले श्लोक देखते हैं। काल करे सो आज करो, काल करई सो आज करो, आज करई सो अब, परल में परलय होएगी, बहुरी करे गो कब, कबीरा बहुरी करे गो कब। एक बार और देखते हैं। काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी, बहुरी करे गो कब, कबीरा बहुरी करे गो कब। कबीरदास जी कहते हैं जो काम हमें कल करना है वह काम को हमें आज ही कर लेना चाहिए। फिर से रिपीट करता हूँ, कबीरदास जी कहते हैं कि जो कार्य, जो काम, जो होमवर्क, जो गृह कार्य हमको कल करना है, वह काम, वह गृह कार्य, वह होमवर्क हमें आज ही कर लेना चाहिए। पल में परलय होएगी बहुर करेगा। कहते हैं पल में, एक क्षण में पता नहीं क्या हो जाए इस दुनिया का, हमारे साथ कोई नहीं जानता है। इसलिए हमें अच्छा कार्य समय रहते ही कर लेना चाहिए, उसमें हमें आलसीपन नहीं करना चाहिए। तो ये कबीरदास जी के तीन दोहे हैं, इनसे हमको बहुत अच्छी शिक्षा मिली। तो प्यारे बच्चों, आज का वीडियो यहीं तक, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम सब मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।